हेलो एवरीवन, मैं शेफ लिसिया। आज मैं आपको सिखाऊँगी Bengali traditional dessert coconut Naru. मैं बंगाली हूँ और ये नारियल का जो नाड़ू होता है ना, इसके बिना हमारा कोई भी पूजा अधूरा रहता है। तो आज मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो पहले कढ़ाई में मैंने गुड़ ले लिया है। आपके एरिया में जो भी सेमी लिक्विड गुड़ मिलता है ना, वो आपको लेना है। तो देखिए ये जो गुड़ है ना, ये सेमी लिक्विड है, पूरा एकदम पतला भी नहीं है और एकदम हार्ड भी नहीं है, ये सेमी लिक्विड है। तो ये मैंने ले लिया है। ये नाड़ू बनाने के लिए बस आपको दो ही इंग्रेडिएंट्स लगेगा, Fresh grated coconut and ये गुड़। तो मैंने फ्लेम को एकदम स्लो में कर दिया है। फ्लेम को ऑलवेज आपको स्लो में करके ही ये नाड़ू बनाना पड़ेगा। अब मैं इसमें डाल दूंगी ग्रेटेड फ्रेश कोकोनट। आपको नाड़ू बनाने के लिए फ्रेश कोकोनट ही लगेगा। फ्रेश कोकोनट डाल के इसको अच्छे से मिला लीजिए गुड़ के साथ। फास्ट टू लास्ट तक आपको ऑलवेज ये फ्लेम को स्लो में रख के काम करना पड़ेगा। फ्लेम को कभी भी आप मीडियम में या तो हाई में नहीं कर सकते हो। कंटिन्यूसली इसको ऐसे करके कुक करते जाना है। कुकिंग प्रोसीड्योर और ये हिलाना आपको बंद नहीं करना है। तो देखिए चारों साइड से ये अच्छे से कुक होगा। जैसे मैं कर रही हूँ ना, एकदम स्लो फ्लेम में आपको इसको कंटिन्यूअसली करना है। और ऐसे कुक करते करते देखिएगा कि ये ड्राई होने लगा है और पैन छोड़ने लगा है। आप देख रहे हो ये पहले से ड्राई हो चुका है। इसी कंडीशन में मैं इसमें डाल दूंगी इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छा लगता है तो डालिए, नहीं तो इसका आप स्किप कर सकते हो। तो देखिए ये पैन छोड़ने लगा है। चारों साइड से घुमा के मिडिल की तरफ लेके आइए। आप देख रहे हो ये डो जैसा बन रहा है। इसको और दो से तीन मिनट तक एकदम स्लो फ्लेम में मैं कुक कर लूंगी। तो ये और थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। देखिए कलर और टेक्सचर कितना बढ़िया से आया है और एकदम डो जैसा ये बन चुका है। अब मैं फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको रूम टेम्परेचर में बस तीन से चार मिनट तक ऐसे फैला के छोड़ दीजिए। जब ये टच करने के काबिल हो जाएगा तब मैं इसमें से नाड़ू बनाऊंगी। इसको गरम-गरम ही आपको नाड़ू बनाना पड़ेगा। एकदम ठंडा अगर हो जाएगा ना तो ये अच्छे से बाइंडिंग नहीं आएगा। तो देखिए तीन से चार मिनट के बाद हाथों में थोड़ा सा पोर्शन लेके इसको लड्डू जैसा ऐसे गोल गोल घुमा के नाड़ू बना लीजिए। साइज आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन इसका साइज बहुत ही छोटा-छोटा ही बनता है।
आप चाहो तो गुड़ के जगह में चीनी से भी बना सकते हो। जैसे मैंने जितना पोर्शन में गुड़ लिया है ना, सेम पोर्शन में आप चीनी से भी बना सकते हो। चीनी जब मेल्ट हो जाएगा तब उसके अंदर में आपको नारियल ऐड करके चीनी का नाड़ू बनाना है। मैंने गुड़ से बनाया है, गुड़ का नाड़ू अच्छा लगता है खाने में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा। तो देखिए ये अच्छे से बाइंडिंग इसके अंदर आ चुका है और कितना स्मूथ है ऊपर में देखिए। आजकल तो मार्केट में भी ऐसा मिल जाता है, लेकिन घर का बना हुआ BENGALI TRADITIONAL जो NARU होता है ना, उसका स्वाद ही कुछ अलग होता है। तो देखिए बनाते बनाते ना ये जो डो था थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, तो इसीलिए मैं हाथों से प्रेस करते हुए उसके बाद गोला बना रही हूँ। तो मेरा हर एक नाड़ू बन के रेडी हो चुका है। इसका शेल्फ लाइफ होता है रूम टेम्परेचर में वन मंथ तक। तो अब मैं इसको और भी ठंडा कर लूँगी, तो इसको मैं बाहर ही छोड़ दूँगी रूम टेम्परेचर में हाफ एन आवर के लिए, तो ये और भी ड्राई हो जाएगा। तो देखिए हाफ एन आवर के बाद ये और भी ड्राई हो चुका है और ये सेमी सॉफ्ट होता है, बहुत हार्ड भी नहीं होता है और बहुत सॉफ्ट भी नहीं होता है। देखिए इसका अंदर का टेक्सचर देखिए, इसको पूजा में ज़रूर ट्राई कीजिएगा या तो कभी भी इसको आप बना सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलूँगी और एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.